Radio Khanchi 90.4 FM पर प्रसारित किए जाने वाले विषय वस्तु का सारा क्रेडिट प्रस्तुतकर्ता को दिया जाता है। हमारा मकसद है समाज में ज्ञान एवं सकारात्मकता को आगे बढ़ाना।
आप सुन रहे हैं Radio Khanchi 90.4 FM, हम सबका रेडियो। मैं Dr. Kamal Bose, अध्यक्ष हिंदी विभाग, संत जेवियर कॉलेज, रांची। मेरी वार्ता का विषय है पर्यावरण चिंतन और हिंदी साहित्य। कोरोना काल में लॉकडाउन के कारण जब लोग घर में बंद थे, बंदिशों में थे, गर्दिशों में थे, भय के माहौल में खौफ से घबराहट और दहशत की जंजीर में बंधे हम जब घर के बाहर झांक रहे थे, तब दिखाई पड़ी हंसती हुई प्रकृति, चैन की सांस लेते पशु पक्षी, स्वच्छ धरती, उन्मुक्त आकाश, खुली हवा, क्योंकि अब उन पर आक्रमण करने वाले घर में बंद थे। तब चंद पंक्तियां सुंदर स्वास्थ्य प्राकृतिक परिवेश के लिए मेरे मन में आई। हट गया प्रकृति पर पड़ा आवरण, शुद्ध हुआ स्वस्थ हुआ सारा वातावरण, शुद्ध पाक सनातन शैली लौट आई। हुआ दूर अहम और बहम, स्वच्छता सादगी लौट आई। सड़कें हुई वीरान, जंगल हुए आबाद, संकट यह बनकर अवसर दे गया हमें नया स्वाद। मिला अवसर खुद से संवाद करने का, मिला अवसर मनोजगत को आबाद करने का। तय की हमने खुद से खुद की दूरी, संयम नियम अनुशासन नियंत्रण का मंत्र हुआ अब जरूरी। प्रकृति की गोद में पले बढ़े हम और प्रकृति को लूटने को तैयार तत्पर हुए हम। प्रकृति के दुश्मन बने हम सिर्फ अपने लिए, नई पीढ़ियों को बर्बाद करने को तुले हैं हम। प्रकृति ने दिया हमें कितना कुछ, क्या लेंगे हम दम मिटाकर प्रकृति का सब कुछ? क्या लेंगे हम दम मिटाकर प्रकृति का सब कुछ? यह प्रश्न हमारे मन को क्या आंदोलित नहीं करता? क्या आज के सभ्य शिक्षित उन्नत समाज को इसकी परवाह नहीं करनी चाहिए? पर लापरवाह खुदगर्ज मनुष्य इन चिंताओं चिंतनों से मुक्त है और युक्त है प्रकृति के समृद्ध खजाने को लूट कर अपना खजाना भरने की धुन में।
हिंदी साहित्य की सभी विधाओं में सभी कालों के कवियों ने अपनी उद्भावनाओं से, अपनी अभिव्यक्तियों से हमारी आँखें खोली हैं। पर अहम और वहम की नींद में अलसाई आँखें हमारी खुल कहाँ पाती हैं। स्वच्छता सभ्यता की पहचान है, पर प्रगति के नाम पर विकास पथ पर अंधी दौड़ लगाने वाले व्यक्तियों का परिवेश स्वच्छ रहे, सुंदर रहे, इसके लिए राष्ट्रव्यापी अभियान क्यों चलाना पड़ता है? पर मद में चूर प्रकृति पुत्र मनुष्य हुआ प्रकृति से दूर, पनपी विकृति मिटी संस्कृति हुए सपने चकनाचूर। हुआ जगत से सम्मोहन, लगे करने प्रकृति का दोहन। मनुष्य है मेहमान प्रकृति का, मनुष्य है मेहमान प्रकृति का, पर बन मालिक लगा लूटने इसका चमन। जिसने दी जिंदगी हमें, उसकी जिंदगी हरने का किया हमने पाप, रूठी प्रकृति सौगात में मिला पाप और संताप। गोस्वामी तुलसीदास से लेकर आज के अनगिनत कवियों ने प्रकृति की प्रकृति पर, प्रवृत्ति पर, महत्ता पर विभिन्न रूपों से अपनी कलम चलाई है और आक्रमित होती प्रकृति और पर्यावरण के कारण उत्पन्न होने वाली भयावहता पर खुला संकेत किया है। पर्यावरण के प्रति जनमानस की चेतना को जगाने का सार्थक प्रयास किया है श्री प्रकाश मिश्र ने। जला हुआ आकाश, जली हुई धरती, जला हुआ जल मेरे चारों ओर और कहीं राख नहीं। जीवनदायी वृक्षों को काटकर उनकी जगहों पर बड़े बड़े कारखाने बनाकर, गगनचुंबी मकान बनाकर हम कौन सा कैसा जीवन जीना चाहते हैं, भविष्य का जीवन और जीवन का भविष्य कैसा बनाना चाहते हैं, यह प्रश्न गूढ़ चिंतन की मांग करता है। सिसक सिसक कर गेहूँ कहे, फफक फफक कर धान, खेतों में फसलें नहीं उगने लगे मकान। कटी सघन वृक्षावली, मिटी चैन की ठाव, पंथी पक्षी खोजते व्याकुल ठंडी छाँव। क्या ये चिंता का विषय नहीं कि आज विश्व में लगभग 80 प्रतिशत शहरी लोगों के लिए शुद्ध वायु बची ही नहीं है। विश्व की प्रमुख शीर्ष प्रदूषित पाँच नदियों में से तीन भारतीय नदियाँ हैं। भारत की प्रमुख नदियाँ अब जैव ऑक्सीजन मांग के आधार पर अत्यंत प्रदूषित हो गई हैं। इसलिए कवि कहता है कि जल, जंगल, ज़मीन सभी कुदरत के वरदान, जल, जंगल, ज़मीन सभी कुदरत के वरदान, नष्ट सभी को कर रहा मनुष्य बना अनजान। पेड़ काटकर जब हुई कॉलोनी आबाद, शुद्ध हवा की उस समय आई बेहद याद। हमारा देश भारत वेद, पुराण, उपनिषद का देश है।
संतों, विचारकों, साहित्यकारों, ऋषि मनीषियों, साधकों, पथ प्रदर्शकों का देश है। सब यदि हमारे देश की गणना सर्वाधिक प्रदूषित देशों में हो रही है, तब चिंता और अपमान से उत्पन्न दुख हमें विचलित करता है, परेशान करता है। अब समय आ गया है कि हम संकल्पित हों कि प्रकृति को बाहरी हस्तक्षेपों से मुक्त किया जाए। प्रकृति की नैसर्गिक संरचना को, इसके तमाम उपकरणों को बचा कर रखा जाए। हमारे क्रियाकलापों में, हमारी गतिविधियों में अतिशय भोगवादिता प्रवेश कर गई है। इससे खुद को बचाने की आवश्यकता है, औरों को भी बचाना है। समय की तस्वीर बदल रही है। समय बहुत कुछ कह रहा है। समय की दस्तक न सुनना उचित नहीं, ये तो आत्मघाती है। जंगल शहर में चले जा रहे हैं, जंगल शहर में चले जा रहे हैं, जंगल कंक्रीट होते जा रहे हैं, मेघ बिन बरसे लौटने लगे हैं, बिजुरी बिना चमक भागने लगी है। जंगल नहीं रहेंगे तब कौन रोकेगा मेघ, कौन लाएगा तपती धरती पर मखमली सी हरियाली की सेज। प्रकृति से छेड़छाड़ करने का नतीजा हमारे सामने है। जल है तो कल है, वन है तो जीवन है, जमीन बची है तो जहां बचा है। जल, जंगल, जमीन को बचाने की तत्परता में, गति में तेजी लाने की आवश्यकता है। प्रदूषित होती नदियों, उनके बचाव और उनके रख रखाव पर सरकारी नीतियों के कार्यकलापों के तरीकों पर भी कवि का प्रश्न जायज प्रतीत होता है। बुद्धिलाल पाल की चिंता है कि नदियां कल भी बहती थीं, बहती हैं आज भी। अवरोधों से हमेशा जूझती नदियां, वे कल भी पाषाण थे, आज भी पाषाण हैं व्यवस्था के नाम पर। प्राणवाही पेड़ पौधों को उखाड़कर धुआं उगलने वाले कल कारखानों के दुष्प्रभाव पर कवि बोल उठता है। पर्यावरण का ताप जा रहा है बढ़ता, पर्यावरण का ताप जा रहा है बढ़ता, परमाणुओं का धुआं, रॉकेट का शोर, अंतरिक्ष की उड़ानों पर प्रसन्नता सब ओर। लेकिन क्या होगा हमारी शस्य श्यामल धरती का, लेकिन क्या होगा हमारी शस्य श्यामल धरती का। धरती गर्म होती जा रही है, इसे बचाइए वरना नहीं बचेगी कोई सांझ, वरना नहीं बचेगी कोई सांझ, और नहीं रहेगा सुहाना सवेरा और धरती हो जाएगी बांझ।
साहित्य की सर्जना के मूल में है लोकमंगल। सत्यम शिवम और सुंदरम की भावना पर अवलंबित है साहित्य की रचना। जिस प्रकार प्रकृति का व्यापक उद्देश्य है सर्वजन हिताय, उसी प्रकार साहित्य का लक्ष्य है सर्वे भवन्ति सुखिना। हम अपनी मिट्टी, जलवायु एवं सांस्कृतिक संवेदनाओं से जुड़े होते हैं और इसी जुड़ाव की निर्मल अभिव्यक्ति साहित्य में, विशेषकर लोक साहित्य में होती है। प्रकृति हमारी माँ है, गुरु है, मित्र है, उपदेशक है, दार्शनिक है। प्रकृति से हम बहुत कुछ सीखते हैं, हम परिपक्व होते हैं, पर यह तथ्य चिंतनीय है कि वर्तमान मशीनी और कंप्यूटरी समाज से लोक चेतना शून्य होती जा रही है। यह अति दुखद तथ्य है कि एक तरफ पर्यावरणविद की लगातार कोशिश है पर्यावरण व वातावरण को स्वस्थ रखना, स्वस्थ बनाना, हितकर बनाना, और हमारा आचरण, हम भूल गए अपने आचरण से प्रकृति का सम्मान करना। प्रकृति के उपकरणों के प्रति, पशु पक्षियों, वृक्ष पौधों आदि के प्रति उदासीन रहना, संवेदना शून्य हो जाना, ये हमारी फितरत हो गई है। तभी तो एक निरपराध, बेजुबान, शक्तिशाली गर्भिणी हाथीन को खाद्य पदार्थ देकर धोखा से मारने जैसा अमानवीय नृशंस कुकृत्य करने में श्रेष्ठ प्राणी मनुष्य का मन नहीं कांपता। निष्ठुरता की पराकाष्ठा नहीं तो क्या है। प्रकृति धरती को जीवन देती है, श्रृंगार देती है, सार्थकता भी देती है। अपनी मिट्टी से, अपनी ज़मीन से जुड़ा रहना साहित्य की अनिवार्यता है। मिट्टी में सारे रचना कर्म का, मिट्टी में सारे रचना कर्म का की आत्मा निवास करती है। चाहे वो उपन्यास हो, कहानी हो, नाटक, निबंध हो या कोई अन्य अभिव्यक्ति, रचनाकारों ने सभी प्रासंगिक एवं ज्वलंत मुद्दों को अपनी रचना का विषय बनाया है, चाहे वह प्रकृति से जुड़ा हो या पर्यावरण वातावरण से जुड़ा हो। मानव जीवन के सरोकारों की निरंतर अभिव्यक्ति साहित्य में होती है। अनेक रचनाओं में सामयिक चिंताएं तो हैं, साथ ही चुभती हुई चेतावनी भी है। पर्यावरण प्रदूषण की विभीषिका से हम जरूर संत्रस्त हैं, पर इसके कारण भी हम हैं और इसका निवारण भी हमें ही करना है। तू बारिश के वास्ते, तू बारिश के वास्ते आसमान मत कोस, जब धरती बंजर करी तब न हुआ अफसोस। ऐसी ही अनेक अभिव्यक्तियों से भरा है हिंदी का खजाना। आज हम संकल्प लें, कि बढ़े प्रदूषण देश में, बढ़े प्रदूषण देश में, करे ना ऐसे कर्म, पर्यावरण बचाएं सब, यही राष्ट्र का धर्म। प्रगति पर, पर्यावरण पर जुल्म करना छोड़े हम, और वक्त सब कुछ देख रहा है, क्योंकि वक्त सब कुछ देख रहा है। और सच यह है कि वक्त हर जुल्म तुम्हें लौटा देगा, वक्त हर जुल्म तुम्हें लौटा देगा। वक्त के पास रहमो का करम कहाँ होता है। वक्त हर जुल्म तुम्हें लौटा देगा, वक्त के पास रहमो करम कहाँ होता है।